हेलो फ्रेंड्स, मैं akanksha, G.k with akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, हम सभी को mppsc का बहुत ज़्यादा इंतज़ार है, पूरा एक साल हो गया है लगभग mppsc-2019 का इंतज़ार करते करते। तो अभी कुछ अपडेट आया हुआ है, जो भास्कर चौबे जी हैं उन्होंने क्या कहा है इसके बारे में कि क्यों नहीं हो रहा है। ये तो हम सभी जानते हैं कि आरक्षण के विवाद जो है E W S O B C के आरक्षण के कारण ये रुका हुआ है। लेकिन मैं सबसे यही बोलूँगी कि आप सभी लोग अपना ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट बनवा लें, वैकेंसी कभी भी आ सकती है, क्योंकि उनको तो विज्ञापन जारी करना है और उन्होंने पहले ही बोल दिया है कि हम इसको जीरो ईयर घोषित नहीं करेंगे तो वैकेंसी जल्दी आएगी। तो अब हम आगे देखते हैं कि इन्होंने क्या बोला है विज्ञापन के बारे में, और ये इसी जो तीन महीने बचे हैं बाकी उसी में ही जारी कर देंगे। तो आप अपनी तैयारी जारी रखिए, प्री की नहीं तो कम से कम मेंस की तैयारी आप करते रहें। तो चलिए देखते हैं। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊं, हम mppsc prelims की तैयारी कर रहे हैं उसका आपको इन्फॉर्मेशन मिलता रहे। और फ्रेंड्स, अभी मैंने मेंस की भी एक सीरीज़ स्टार्ट की हुई है जिसमें मैं आपको अलग-अलग क्वेश्चन सिक्स मार्क फिफ्टी मार्क के क्वेश्चन आपको कराती हूँ। तो चलिए देखते हैं। मांग पत्र में अटकी राज्य सेवा परीक्षा, लोक सेवा आयोग की राज्य सेवा परीक्षा मांग पत्र के चक्कर में अटक गई है। वर्ष खत्म होने में तीन माह बाकी है, लेकिन अभी तक शासन ने आयोग के पदों का ब्यौरा नहीं भेजा है। ऐसे में आशंका है कि परीक्षा के लिहाज से वर्ष 2019 जीरो ईयर में ना शामिल हो जाए। लोक सेवा आयोग जिस वर्ष में राज्य सेवा परीक्षा की विज्ञप्ति जारी करता है उसी साल उसका परिणाम जारी कर देता है। यह शेड्यूल पिछले कुछ सालों से लगातार चल रहा है, लेकिन इस साल नौ महीने बीतने के बाद भी विज्ञापन जारी नहीं हुआ है। अफसरों का कहना है कि शासन से अभी तक मांग पत्र नहीं आया है, उसी में विभागवार रिक्तपार पदों की स्थिति है। जो मांग पत्र है, मांग पत्र का मतलब होता है किस विभाग में कितनी वैकेंसी निकालना है, तब आयोग विज्ञापन निकालता। इस साल यह प्रक्रिया नहीं हुई है, लिहाजा परीक्षा भी उलझी हुई है। असल में सामान्य वर्ग को दस फीसदी और ओबीसी को सत्ताईस फीसदी आरक्षण ऐसे कुछ मसले हैं जिनके मुताबिक रोस्टर बनना है। मांग पत्र में भी ये मुद्दे शामिल होंगे। नए स्वरूप में ब्यौरा तैयार नहीं, इसलिए मांग पत्र भी जारी नहीं हो रहा है। पीएससी के चेयरमैन भास्कर चौबे ने बताया है कि हमें मांग पत्र का इंतजार है, जैसे ही ये मिलेगा हम जल्द से जल्द इसको विज्ञापन जारी कर देंगे। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की न्यूज़, तो मैं इसको आपके सामने लेके आई। तो आप अपनी तैयारी जारी करते रहिए। उन्होंने एक बार भी किसी ने ये नहीं बोला है कि हम mppsc का विज्ञापन इस साल नहीं निकालेंगे। तो बस अपनी ये मत अटकलें लगाइए कि जनवरी में होगा तो मई में होगा। पॉजिटिव रह के बस अपनी तैयारी करते रहिएगा। अगर विज्ञापन आ गया जल्दी में तो हमारे लिए तैयारी के लिए जैसे काम टाइम मिल पाए और हम अच्छे से तैयारी कर पाएँ। और आप मेंस की सीरीज़ देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको करा रही हूँ, आपको बहुत पसंद आएंगे। Okay friends, thank you.